जस्माना का इंडिसा पतानी कॉलब्रेशन नहीं होगा क्या रिज़ा ना इसी के बारे में आपको बताने वाले हैं तो लेट्स गो फोर वीडियो फोर मोर आपडेर्स चनल सस्क्राइब कर लेना थैंक्यू सो मच मुझे अभी भी बहुत सारे मेसेज और कमेंड्स आते हैं कि जस्माना का इंडरनेशनल कॉलब्रेशन यानि कि दिसा पतानी और डिजसनेक के साथ आने वाली थी वो हमको क्यों देखने को नहीं मिर रही तो मैं आपको बताओं तो यह जो कॉलब्रेशन है वो होने वाला भी नहीं है देखो अगर मैं आपको बताओं तो जस्मानाक ने 2019 में बोला था डिजसनेक एंडिसा पतानी के साथ कॉलब्रेशन होगा करकी फिर जस्मानाक ने पोस्ट डिलिट कर दी थी तब हमको पता चल जाता है कि यह जो international collaboration है वो हमको देखने को नहीं मिलेगा अगर हाँ अगर delete भी कर दिया अगर song भी आने वाला होता तो भाई चार साल से भी अधिक हो चुक है अभी तक जास्माना का यह international collaboration जो है हमको देखने को नहीं मिला जास्माना का यह जो international collaboration है वो हमको देखने को नहीं मिलेगा ऐसा लगता है और आप उतना भी जादा expect ना करें कि जास्माना का यह international collaboration आएगा अगर आना होता तो भाई दो से तिन साल पहले ही आचुका होता कहीं ने कहीं ऐसा है कि जास्माना का यह जो international collaboration है वो हमको देखने को नहीं मिलने वाली है बिकाज अगर यह जो सौंग है अगर बन गई होती तो भाई कब का रिलीज हो गया होता यह सौंग बट अभी तक रिलीज नहीं हुई तो हमको यहीं लगता है कि जास्माना का यह collaboration जो है international वाली हमको देखने को नहीं मिलने वाली सो बाकि आपको क्या लगता है यह जो जास्माना का international collaboration है दिसा पठानी डिजसने के साथ यह कभी आएगा फिर नहीं अपना opinion का मेंड करना बाकि ऐसा लगता है कि यह जो collaboration था international वाली यह नहीं आने वाली यह जो collaboration है वो cancel हो गई होगी कर दो